हेलो एवरिवन, वेलकम अगें टू लंगर दितिमन, तो आज हम करेंगी क्लास एर्थ में चैप्टर नंबर 4 के कोश्यन आंसर जो की जनसंख्या से संबन देता है, तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्र किया गया, तो यह कारे जो है 1872 इसवी से प्रारम किया गया, ठीक है, और आपको याद है कि जनगर्णा का कारे जो है वो हर 10 वर्स में किया जाता है, फिर देखें, कोश्यन नंबर 2, सन 2011 की जनगर्णा की अनुसार राजिस्थान की कुल जनसंख्या कितनी है, सन 2011 की जनगर जो भारत की जनसंख्या का 5.7% है, जनसंख्या परिवर्तन किसे कहते हैं, जनसंख्या का बढ़ना या घटना दोनों ही जनसंख्या परिवर्तन कहलाएगा, ठीक है, किसी निश्चित अवदी में जनसंख्या में जो भी चेंजमेंट आता है, उसे ही जनसंख्या परिवर्त तो वहाँ पर जन संक्या बढ़ती है तब भी जन संक्या परिवर्टित होती है जन संक्या में धनात्मक वरद्धी कहा जाता है तो जन संक्या में धनात्मक वरद्धी जो है वो कहा जाता है किसी इस्थान की जन संक्या का एक वर्स या एक दसक में पिछले वर्स से बढ़ जा इसका अर्थ यह है यहां पर यह कहा गया है कि किसी इस्थान की जनसंख्या यदि एक वर्स में या एक दसक में पिछले वर्स की तुलना में यदि बढ़ती है तो जनसंख्या जो है वो धनात्मक व्रद्धी में है जनसंख्या में रनात्मक व्रद्धी किसे कहा जाता है तो बिलकुल अपोजिट है जनसंख्या के धनात्मक व्रद्धी का कि किसी इस्थान की जनसंख्या का एक वर्स या एक दसक में पिछले वर्स से कम होना जनसंख्या की रनात्मक व्रद्धी कहा जाता है 2011 की जन गर्णा के अनुसार राज्य की जन संख्या व्रद्धी दर कितनी हुई 2011 की जन गर्णा की अनुसार राज्य की राजिस्थान राज्य की जन संख्या व्रद्धी कितनी हुई तो राजिस्थान की जन संख्या जो है वो लगातार बढ़ रही है ठीक है तो यह 21.31 प्रतिशत रही, 2011 की जन गरना की अनुसार, राजे स्थान राज्य की जन संख्या 21.31 प्रतिशत से व्रद्धी इसमें हुई, राजे स्थान में जन संख्या व्रद्धी सरवाधिक और सबसे कम किस जिले में रही। राजे स्थान में सबसे ज़्यादा जनसंख्या व्रद्दीदर किस जिले में रही और सबसे कम किस में रही तो सबसे ज़्यादा जो है वो बाडमेर जिले में रही 32.5 प्रतिशत और सबसे कम जो है वो गंगा नगर में रही 10 प्रतिशत नेक्स्ट देखिए कोश्य नमबर 8 जनसंख्या घनत्व क्या है एक इस्थान के शेतरपल पर निवास करने वाले लोगों की संख्या जो प्रतिवर्ग किलोमीटर में देखी जाती है तो एक स्थान के छेत्रफल पर निवास करने वाले लोगों की संख्या को ही जन संख्या घनत्व कहा जाता है राजिस्थान में जन संख्या घनत्व कितना है तो राजिस्थान में जन संख्या का घनत्व 200 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है इसका मतलब ये है कि राजेस्थान में प्रतिवर्ग किलोमीटर पर औसतन 200 व्यक्ति जो हैं निवास करते हैं राजेस्थान राज्य में जनसंख्या घनत्व सरवाधिक किस जिले में हैं तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व ये है जैपुर जिले में 595 व्यक्ति प्रतिवर्ग किलोमीटर तो ये सभी आंक्रे जो हैं 2011 की जन घनत्व के अनुसार लिये गए हैं राजेस्थान में सबसे कम जनसंख्या घनत्व किस जिले में हैं तो जैपुर में सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व है और सबसे कम जनसंख्या घनत्व जैसल मेर में है 17 व्यक्ति प्रतिवर्ग किलोमीटर राजिस्थान में उत्री पूर्वी राजिस्थान से पक्षमी राजिस्थान में जन्संख्या कम है या अधिक है तो हम सभी जानते हैं कि जो पक्षमी राजिस्थान है जो कि किस से संबंदित है मरुस्थल से संबंदित है अत्यदिक तो यहां पर कम जनसंक्या निवास करती है वहीं पूर्वी राजिस्थान में रोजगार के साधन है पानी की पर्याप्त मात्रा है तो इस वज़े से वहा पुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत रहता है तो पूरे राजिस्थान का 10% जो है वह है जैपुर जिले में निवास करता है। 61% भूभाग पर 40% के लगवग जनसंख्या निवास करती है। इस्त्रियों की कितनी संक्या है इसे लिंगा नुपात कहते हैं और इससे हमें ये पता लगता है कि महलाओं की इस्तती क्या है उस जिले में। तो 2011 की जन गरना की अनुसार पूरे राजिस्थान में यदि हम लिंगा नुपात की बात करें तो 928 महलाएं प्रति हजार पुरुस। नेक्स्ट देखें कुश्य नंबर 17 है दो हजार ग्यारा की जन गरना की अनुसार 6 वर्स से कम आयू के बच्चों में लिंगा नुपात कितना है तो ये बहुत कम है और ये है 888 नेक्स्ट देखें राजेस्थान में सरवादिक लिंगा नुपात किस जिले में है तो डुंगरपुर जिले में सरवादिक लिंगा नुपात है यानि कि यहां पर महलाओं की संख्या अधिक है 994 महलाएं जो हैं वो प्रति हजार पुरुस पर हैं राजेस्थान में सबसे कम लिंगा नुपात किस जिले में है तो सबसे कम लिंगा नुपात धौलपुर जिले में है 846 महलाएं प्रति हजार पुरुस साक्षर्ता दर से क्या अभिप्राय है? तो साक्षर्ता दर से अभिप्राय है किसी शेत्र या राज्य की कुल जन्संख्या में से पढ़ने लिखने में सक्षम जन्संख्या जो पढ़े लिखे हैं तो उसी दर से हम पता लगाते हैं साक्षर्ता दर का 2011 की जन गणना के अनुसार राज्य की कुल साक्षरता कितनी प्रतिशत है 2011 की जन गणना की अनुसार राज्य की कुल साक्षरता कितनी प्रतिशत है तो यह 66.111 प्रतिशत है यह एक्जाम में आया हुआ कोश्यन है कि 2011 की जन गढञा की अनुसार राज्य की कुल साक्षरता दर कितनी है 66.1 प्रतिशत राजेस्थान में सरवाद Julian साक्षरता वाला जिला कौन सा है तो वह जिला है कोटा जिला और यहां पर 76.6 प्रतिशत जो है यहां पर साक्षरता दर है ठीक है तो सबसे ज़्यादा पड़े लिखे जो है हमें कहां मिलेंगे कोटा में राजेस्थान में सबसे कम साक्षर्टा वाला जिला कौन सा है तो सबसे कम साक्षर्टा वाला जिला है जालोर और जहां पर 54.9 प्रतिशत जो है यहां की साक्षर्टा दर है राजिस्थान में पुर्सों की साक्षर्था प्रतिशत कितना है? तो पुर्सों की साक्षर्था प्रतिशत 89.1 नौ प्रतिशत है ठीक है? 66.1 एक एक प्रतिशत कुल साक्षर्था मैं से 89.1 नौ प्रतिशत पुरुस साक्षर्था है राजिस्थान में महिलाओं का साक्षर्टा प्रतिशत कितना है तो याद रखिए मैंने आपको बताया कि कुल साक्षर्टा 66.1-1 प्रतिशत है जिसमें पुर्सों की साक्षर्टा 89.1-9 प्रतिशत है और महिलाओं की साक्षर्टा 52.1-2 प्रतिशत है जो की पुर्सों के तुल पुरुस साक्षर्ता और महिला साक्षर्ता किस जिले में है तो पुरुसों की बात करें तो जुन-जुनू है और महिलाओं की बात करें तो कोटा जिला है राजेस्थान में न्यून्तम साक्षर्ता पुरुसों की और महिलाओं की किस जिले में है तो पुरुस साक्षर्ता जो की कम है प्रतापगड की और जालोर की महिला साक्षर्ता जो है वह है कम है ठीक है जालोर में महिला साक्षर्ता सबसे कम मिलेगी और प्रतापगड में पु जनसंख्या वाला जिला कौन सा है राजिस्थान में सरवाद एक नगरिय जनसंख्या वाला जिला कौन सा है तो हमें पता है कि हमारे राज्य की जादा तर जनसंख्या जो है वो गाउं में निवास करती है ठीक है और यहां पर कोटा जिले में नगरिय जनसंख्या जो है वो सबसे कम नगरिय जनसंख्या डुंगरपुर में है ठीक है डुंगरपुर एक ग्रामिर इलाके में आ जाता है जनगड़ना 2011 की अनुसार राज्य की कितनी प्रतिशत जनसंख्या अनुसूचित जन जातियों की है तो राजिस्थान में बहुत सारे जन जातिया निवास करती है ठीक है अधिक तर जो है वो गाओं में पहाड़ों पे जंगलों में निवास करती है और यहां बर 13.5 प्रतिशत जो जनसंख्या है वह अनसूचित जन जातियों की है राजिस्थान राज्य में 2011 की जन गरना की अ राजिस्थान में कौन-कौन सी जंजातिया निवास करती हैं तो यहां पर भील जंजाती, मीडा जंजाती, डामोर जंजाती, सांसी जंजाती, गरास या सहर या जंजाती निवास करती हैं जिसमें सबसे ज़्यादा मीडा जंजाती आपको देखने को मिलेगी और यहां सबसे पुरानी प्राचीन जनजाती जो है वह है भील जनजाती राचेस्थान में सरवादिक जनसंख्या किस जनजाती की है तो अभी मैंने आपको बताया कि यहां मीना जनजाती जो है उसकी जनसंख्या जो है वह सरवादिक है मीडा जनजाती मुख्यत है कहा निवास करती है तो ये जनजाती जो है वो जैपूर, दोसा, स्वाई माधोपूर, करोली, अलवर, उधैपूर, कोटा, बूंदी जिलों में निवास करती है राजिस्थान की कौन सी जनजाती सबसे प्राचीन जनजाती है तो वह है भील जनजाती भील जनजाती कहा निवास करती है तो ये जनजाती जो है बाजवाडा, डुंगरपूर, प्रताबगर्ड और शिरोही जिले में निवास करती है डामोर जन जाती मुख्यते कहां निवास करती है तो डामोर जन जाती जो है यह भी डा से डामोर और डा से डुंगरपुर तो डुंगरपुर जिले के सिमल वाड़ा शेत्र में डामोर जन जाती निवास करती है गरासिया जनजाती मुक्हते कहा पाई जाती है तो ये जनजाती जो है वो सिरोही जिले की आबू रोड आवम पिंडवाड़ा तहसिल में पाई जाती है ठीक है? यहाँ ये निवास करती है स्वी रोही जिले की आबू रोड और पिंडवाडा तहसील में गरासिय जनजाती जो है वह मुख्यते निवास करती है सांसी जनजाती मुख्यते कहां पाई जाती है सांसी जनजाती जो है वह भरतपुर में निवास करती है किस जनजाती को भारत सरकार ने आदिम जनजाती समू की सूची में सामिल किया है किस जनजाती को भारत सरकार ने आदिम जनजाती समू की सूची में सामिल किया है तो वह है शहरिया जनजाती तो यहां आदिम जो जनजाती है उसका अर्थ क्या होता है जो जनजाती हद से ज़्यादा पिछडी होती है उस जनजाती को हम आदिम जनजाती की श्रेणी में रखते हैं तो सहरिया जनजाती जो है जिसे की भारत सरकार ने आदिम जनजाती समू की सूची में शामिल किया है तो यह 12 जिले के साहबाद और किसन कंज तहसील में सबसे ज़ादा सहरिया जनजाती मिलेगी तो यह chapter जो है यहाँ पर complete होता है इस chapter में से 40 question जो है वहे निकल कर आए है और question जो है आपके exam में 100% यहाँ से आएगा जनसंख्या घनत्व के बारे में पूछा जा सकता है कहां जनसंख्या घनत्व अधिक है कहां कम है इसी तरीके से कौन से जनजाती जो है किस शेतर में देखिएगा वीडियो बार बार देखिएगा तभी आपको यह चीजे याद होंगी मिलेंगे next वीडियो में chapter 5 के question answer के साथ thank you